हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 27 अप्रैल 2019 और यह हमारी 138वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, इसे आप सॉल्व टिक करके दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में कब विश्व मलेरिया दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 25 अप्रैल। हाल ही में 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस मनाया गया है। यह दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इसका उद्देश्य मलेरिया के बारे में जागरूकता फैलाना है और इसे रोकने का प्रयास करना है। इस दिवस की शुरुआत 2007 में WHO व यूनिसेफ द्वारा की गई थी। दोस्तों, आपको बता दें 2019 में मलेरिया दिवस की जो थीम थी वह है zero malaria starts with me. ये थीम आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2019 दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है राणा दास गुप्ता। राणा दास गुप्ता को रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2019 दिया गया है। इन्हें यह उपन्यास सोलो, जिसे 2010 में लॉन्च किया गया है, उसके लिए दिया गया है। इसके अलावा ये हुई सासकावा, ये कुष्ठ रोग उन्मूलन में ब्रांड एम्बेसडर हैं और ताइवान के राष्ट्रपति त्साई इंग वेन को लोकतंत्र के प्रकाश स्तंभ का पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों, अब बात आई है रविंद्रनाथ टैगोर पुरस्कार की, तो आपको इसके बारे में बता दें, यह पुरस्कार विश्व शांति को बढ़ावा देने, शिक्षा, कला, साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। इस पुरस्कार का यह दूसरा संस्करण था। तो दोस्तों, इतना आपको इस साहित्य पुरस्कार के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैंसर सूचकांक 2019 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है 19वां। कैंसर तैयारी सूचकांक 2019 में भारत को 19वां स्थान प्राप्त हुआ है। हाल ही में EIU यानी इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने यह रिपोर्ट जारी की है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया पहले स्थान पर, नीदरलैंड दूसरे स्थान पर और जर्मनी तीसरे स्थान पर मौजूद है। वहीं भारत को 19वां स्थान प्राप्त हुआ है। हाल ही में किस फिल्म मेकर को दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार दिया गया है? जिसका सही ऑप्शन है मधुर भंडारकर। मधुर भंडारकर को दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों, इसके अलावा और भी कैटेगरी में पुरस्कार दिए गए हैं, उनके बारे में भी बता दें। सर्वश्रेष्ठ नाटक का पुरस्कार सोयरे सकल जो मराठी में है, इसके लिए दिया गया है। आनंदबाई पुरस्कार पंडित सुरेश तलवालकर को दिया गया है। दोस्तों, अब बात करते हैं दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार की, तो इसकी स्थापना दीनानाथ मंगेशकर की स्मृति में की गई है। यह नाटक, संगीत, कला और सामाजिक कार्य की श्रेणी में दिया जाता है। तो दोस्तों, इतना आपको दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस बैंक ने नाबार्ड और एनबीएच की अपनी पूरी हिस्सेदारी बेची है? तो इसका सही ऑप्शन है आरबीआई बैंक। आरबीआई बैंक ने नाबार्ड और एनबीएच की अपनी पूरी हिस्सेदारी बेच दी है। सरकार को क्रमशः 20 करोड़ और 1450 करोड़ दोनों की हिस्सेदारी बेच दी है। दोस्तों, नाबार्ड को हम राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक के नाम से जानते हैं। नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई 1982 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और एनबीएच को हम नेशनल हाउसिंग बोर्ड के नाम से जानते हैं। यहाँ पर एनएचबी है। दोस्तों, अब हम आपको आरबीआई के बारे में बता दें। आरबीआई का full form Reserve Bank of India होता है। इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 में की गई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में है और आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। तो दोस्तों, इतना आपको आरबीआई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेटिंग एजेंसी इंक्रा अनुसार भारत में वायरलेस ब्रॉडबैंड यूजर्स कितने हैं? जिसका सही ऑप्शन है तिरपन दशमलव दो करोड़। तिरपन दशमलव दो करोड़ लोग भारत में ब्रॉडबैंड यूजर्स हैं जो वायरलेस तरीके से यूज़ करते हैं। 1.2 करोड़ लोग सिर्फ फरवरी माह में वायरलेस ब्रॉडबैंड से जुड़े हैं। रिलायंस जियो के पास छप्पन प्रतिशत और आइडिया और वोडाफोन के पास इक्कीस इक्कीस प्रतिशत की हिस्सेदारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर स्थित है। यह इंडोनेशिया के जावा शहर में स्थित है। इस मंदिर को नौवीं शताब्दी में बनाया गया था। इसे बनाने में पिचहत्तर साल लग गए थे। दोस्तों, 400 साल तक यह मंदिर पहाड़ और पेड़ों में छुपा रहा है। 1814 में इसे फिर से खोजा गया था। दोस्तों, अब बात आई है इंडोनेशिया की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है इंडोनेशिया को दर्शाती है। इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता, करेंसी है इंडोनेशियन रुपया और इंडोनेशिया के राष्ट्रपति हैं जोको विडोडो। तो दोस्तों, इतना आपको इंडोनेशिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सेशेल्स में किसे भारत का उच्चायुक्त बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दलवीर सिंह सुहाग। दलवीर सिंह सुहाग को सेशेल्स में भारत का उच्चायुक्त बनाया गया है। दोस्तों, सुहाग पूर्व भारतीय सेना प्रमुख हैं। 2014 से 2016 तक ये सेना प्रमुख रहे हैं भारत में और जल्द ही सेशेल्स में अपना कार्यभार संभालेंगे। दोस्तों, अब बात आई है सेशेल्स देश की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है सेशेल्स को दर्शाती है। सेशेल की राजधानी है विक्टोरिया, करेंसी है सेशेल्सियन रुपया और राष्ट्रपति है डैनी फ्यूरे। तो दोस्तों, इतना आपको सेशेल्स के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर में गरीब छात्रों को मेडिकल शिक्षा के लिए 10% आरक्षण की घोषणा की गई है? जिसका सही ऑप्शन है Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में गरीब छात्रों के लिए मेडिकल शिक्षा में एडमिशन लेने के साथ 10% आरक्षण की घोषणा की गई है। हाल ही में MCI medical council of India ने प्रदेश सरकार को यह आदेश दिए हैं। 10% आरक्षण एमबीबीएस और पीजी दोनों पाठ्यक्रमों में लागू किया जाएगा। इसके लिए अलग से सीटों की बढ़ोतरी प्रदेश सरकार करेगी। दोस्तों, अब बात आई है Madhya Pradesh की, तो आपको इसके बारे में बता दें। Madhya Pradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और राजधानी है भोपाल। तो दोस्तों, इतना आपको Madhya Pradesh के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में मैपिंग और प्रोफाइल अपग्रेडेशन में कौन सा जिला टॉप पर है? तो इसका सही ऑप्शन है हरदा। हरदा Madhya Pradesh में मैपिंग और प्रोफाइल अपग्रेडेशन में टॉप पर है। हरदा में 90% मैपिंग की जा चुकी है। यह मैपिंग और प्रोफाइल अपग्रेडेशन स्कूलों में किया जाता है।
तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको हरदा जिला के बारे में बता दें।
25 मई उन्नीस में होशंगाबाद से विभाजित कर हरदा अलग जिला बनाया गया था। हरदा में भूमिगत नाली व्यवस्था ब्रिटिश काल का सर्वोच्चतम उदाहरण है। Madhya Pradesh का राज्य का सबसे न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है हरदा। बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य हरदा जिले में ही स्थित है और सोडलपुर में कान्हा बाबा मेला लगता है। तो दोस्तों, इतना आपको हरदा जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhya Pradesh में पहली बार किस शहर में प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड लगाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है इंदौर। हाल ही में इंदौर में पहली बार प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड लगाया गया है। यह प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड रियल टाइम प्रदूषण के आंकड़े बताएगा। अभी तक सिर्फ औद्योगिक नगर पीथमपुर, मंडीदीप, सिंगरौली आदि में यह बोर्ड लगाया गया था, परंतु अब इंदौर के पोलो ग्राउंड में यह बोर्ड लगाया गया है। यह पहला शहर बना है जहां पर ऐसा बोर्ड लगाया गया है। इस बोर्ड में PM ten, sulphur dioxide, CO two, ozone परत, अमोनिया आदि के आंकड़े दिखाई जाएंगे। दोस्तों, अब बात आई है इंदौर जिले की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इंदौर के बारे में बता दें। इंदौर को Madhya Pradesh की व्यावसायिक राजधानी कहा जाता है। मिनी मुंबई इंद्रपुर के नाम से भी इंदौर को जाना जाता है। देश का एकमात्र शहर है जहां आईआईएम 2003 में और आईआईटी 2008 में स्थापित की गई है। गेहूं अनुसंधान केंद्र और प्रदेश का एकमात्र डेंटल कॉलेज इंदौर में ही स्थापित किए गए हैं। चंबल नदी का उद्गम स्थल इंदौर के महू से हुआ है। रालामंडल वन्यजीव अभ्यारण्य भी इंदौर में ही स्थित है। राज्य का पहला हिंदी दैनिक जनजीवन इंदौर से प्रकाशित किया गया था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली महू इंदौर में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको इंदौर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस शहर में ग्रीष्मकालीन खेल प्रशिक्षण शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। हाल ही में सागर में ग्रीष्मकालीन खेल प्रशिक्षण शुरू हुआ है। यह शिविर एक महीने तक चलेगा, जिसमें एक्सपर्ट्स खेल से जुड़ी जानकारी बच्चों को बताएंगे। दोस्तों, अब बात आई है सागर जिले की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको सागर के बारे में बता दें। Madhya Pradesh का प्रथम विश्वविद्यालय डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर में ही स्थित है। Madhya Pradesh का दूसरा पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज सागर में ही बनाया गया है। फॉरेंसिक साइंस लैब भी सागर में ही बनाई गई है। नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य भी सागर में ही स्थित है। स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स सागर में ही बनाया गया है। दोस्तों, आपचंद की गुफाएं सागर में ही स्थित हैं। तो दोस्तों, इतना आपको सागर जिले के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों, हमारी थर्टी इंपॉर्टेंट डेज से रिलेटेड एक और सीरीज का तीसरा पार्ट आ चुका है, जिसे आप जाकर देखें। इसमें हमने Madhya Pradesh के और कुछ बायोफिजिक्स केमिस्ट्री के क्वेश्चन ऐड किए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये ऑब्जेक्टिव टाइप वीडियो है, तो आपको ये वीडियो देखना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।